तो दोस्तों जितने भी छात्र यूपी बोर्ड से हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के एग्जाम दिए थे और अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं दोस्तों, तो आप सभी का इंतजार का जो घड़ी है वो समाप्त होने वाली है। यहाँ पे हम लोग लेकर आए हैं UP Board Result 2023 को लेकर, इस दिन जारी हो सकता है यूपी बोर्ड का रिजल्ट। तो चलिए हम लोग लेटेस्ट अपडेट के बारे में जानकारी लेते हैं, आखिर आप लोगों का रिजल्ट जो है कब जारी होने वाले हैं। ठीक है, तो जितने भी छात्र एग्जाम देकर रहे हैं यूपी बोर्ड से दोस्तों अपने टेंथ और ट्वेल्थ के, हाई स्कूल और इंटर के, तो आप सभी का रिजल्ट की जो घड़ी है वो समाप्त होने वाली है। क्योंकि आप लोगों को पता होगा दोस्तों, आप लोग का जो कॉपी का मूल्यांकन है वो पूरी तरह से यहाँ पे ख़त्म होने वाली है। ठीक है, काफ़ी कॉपियों की जो जांच है, मूल्यांकन जो वो हो चुकी है। तो चलिए हम लोग जानते हैं लेटेस्ट अपडेट। यहाँ पे देख रहे हो दोस्तों, अपडेट डेट 26 मार्च को यहाँ पे किया गया है। तो चलिए हम लोग पूरे तरीके से नए अपडेट के बारे में जानकारी लेते हैं। कहा गया है कि UP Board Result 2023, UP Board की आधे से ज़्यादा कॉपियाँ चेक, इस दिन आएगा 10वीं 12वीं का रिजल्ट, जाने डेट। ठीक है, तो चलिए हम लोग एक एक चीज़ों की जानकारी लेते हैं। उससे पहले मैं चाहूँगा दोस्तों वीडियो को आप सारे छात्र लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरीके से UP Board Result को लेकर पल पल का अपडेट मैं लेकर आऊँगा। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन दोस्तों मिलते रहेंगे। ठीक है, तो सभी छात्र इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए एक एक चीज़ों की जानकारी लेते हैं आप लोगों के रिजल्ट को लेकर। ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे डालूंगा दोस्तों, जहाँ से आप लोग को नए नए अपडेट अपडेट जो है मिलते रहेंगे आप लोगों के रिजल्ट को लेकर। और जैसे ही आएगा तो आपको पहला लिंक मिलेगा दोस्तों, उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे आपको अपने रोल कोड और रोल नंबर की मदद से आप अपने रिजल्ट को देख पाओगे। देखिए मैं आप लोगों को चलिए बता देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, डिटेल्स में कि यूपी बोर्ड के 10वीं और 12वीं की कॉपियों की जांच जो है वो तेज़ी से चल रही है। वहीं यूपी बोर्ड के 10वीं और 12वीं के परीक्षार्थी रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ठीक है, देखिए यूपी बोर्ड के हाई स्कूल और इंटर की कॉपियों का जाँच आधे से ज़्यादा हो चुकी है। इस वक्त कॉपियों की जांच बहुत तेज़ी से चल रही है। अगर इसी तरह जांच जारी रहा तो जल्द ही कॉपियों की जांच पूरी ली जाएगी। ठीक है, बताया गया है दोस्तों मार्च की जो ये मार्च जो चल रहा है उसके लास्ट अंतिम सप्ताह तक आप लोगों का कॉपियों का जांच चलेगा। इसके बाद रिजल्ट से जुड़ी आगे की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। ठीक है, देखिए कहा गया है कि इस बार संभावना जताई जा रही है कि छात्र छात्राओं को यूपी बोर्ड 10वीं और 12वीं रिजल्ट के लिए लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत जल्दी दोस्तों आप लोगों का एग्जाम हो गया और कॉपी का मूल्यांकन जो है देखो कहा गया है कि 15 दिनों के अंदर सभी कॉपियों को चेक करने का लक्ष्य दिया गया है। ठीक है, तो 15 दिनों के अंदर ही यहाँ पे आप लोगों को कॉपी चेक कर लिया जाएगा, जैसे 18 मार्च से यहाँ पे स्टार्ट हुआ था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं आखिर रिजल्ट। देखिए कहा गया है कि UP Board 2023 रिजल्ट जो है कब जारी होगा। चलिए हम लोग जानते हैं दोस्तों रिजल्ट को लेकर। देखिए कहा गया है कि पिछले साल, ठीक है, पिछले साल की अगर बात करेंगे हम लोग 2022 की, उसमें यूपी बोर्ड की परीक्षा देर से हुई थी। ठीक है, जिसके कारण मूल्यांकन कार्य 23 अप्रैल से 5 मई के बीच हुआ था। ठीक है, कहा गया है कि वो जबकि 18 जून को बोर्ड परीक्षा के नतीजे घोषित किए गए थे, लेकिन लेट से हुआ था इसलिए। वहीं इस बार जितनी तेज़ी से कॉपियों की जांच की जा रही है उससे लगता है कि 15 दिन से पहले ही मूल्यांकन के लक्ष्य को पूरा कर लिया जाएगा। ऐसे में अप्रैल में रिजल्ट जारी किया जा सकता है। हालांकि अभी रिजल्ट को लेकर कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, देखिए पिछले पाँच सालों का जो आप लोग का जो रिजल्ट का तिथि है उसको निकाल के आखिर कब आप लोग का एग्ज़ाम ख़त्म हुआ था, कब आप लोग का जो मूल्यांकन ख़त्म हुआ था, उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, डेट फिक्स करते हैं, ठीक है। तो देखिए कहा गया है यहाँ पे कि आप लोग का जो रिजल्ट एग्ज़ाम जो वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है यहाँ पे मार्च के पहले सप्ताह में ही, और अब आप लोगों का यहाँ पे मार्च के लास्ट वीक तक आप लोगों का कॉपी का मूल्यांकन ख़त्म हो जाएगी। देखिए कॉपी का मूल्यांकन ख़त्म करने के बाद पंद्रह दिनों के भीतर क्या होता है दोस्तों, पंद्रह दिनों के भीतर आप लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाता है, पंद्रह से बीस दिन के भीतर, मान लो पंद्रह से बीस दिन, ठीक है। इसका मतलब दोस्तों अप्रैल के द्वितीय सप्ताह या फिर तृतीय सप्ताह, ठीक है, तो आप लोग का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। मतलब पंद्रह से पच्चीस अप्रैल के बीच आप लोग का जो रिजल्ट है आपके हाथ में होगा यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटर का। तो जो भी न्यू अपडेट आएगी तो मैं आप लोग को बताते रहूँगा दोस्तों अपने रिजल्ट को लेकर, आपके रिजल्ट को लेकर, यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटरमीडिएट रिजल्ट को लेकर, ठीक है। तो चलिए हम लोग नए अपडेट के बारे में जानकारी लिए और कॉपी का मूल्यांकन कहाँ तक चला है इसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताते चलूँगा, सभी चीज़ों की जानकारी लेटेस्ट अपडेट देते रहूँगा, ठीक है। तो सभी छात्र चैनल पर बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक है जहाँ से आप लोग अपने रिजल्ट को चेक कर पाओगे एक क्लिक में, जैसी रिजल्ट जारी होगा, या फिर आप अपने अपडेट लेकर ले सकते हो अपने रिजल्ट को लेकर। बाय बाय सभी को।